Hello students, good morning everyone. Standard three lesson number 15 poem दिया गया है। पोयम का नाम है इंजन दादा इंजन दादा, पेज नंबर 48। पहले मैं एक पैराग्राफ पढ़ती हूँ, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। सबसे फर्स्ट पैराग्राफ में देखो, એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? ડબ્બાઓને જોડું છું, તમને બેસાડું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। अभी यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ ट्रेन की, रेल की बात हो रही है। तो इंजन से पूछा जा रहा है कि इंजन दादा आप क्या काम करते हो? तो इंजन का काम क्या है? डिब्बों को जोड़ने का। જોડું છું મીન્સ ટુ જોઈન, તમને બેસાડું છું, બેસાડું મીન્સ बैठना, ટુ સીટ, જાઉં છું નવા નવા ગામ મીન્સ ये हमें कहाँ पर लेके जाएंगे? ન્યૂ ન્યૂ પ્લેસ પર। ડબ્બાઓને જોડું છું, તમને બેસાડું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। ये इंजन का काम है। फिर नेक्स्ट, એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? પાણી ખૂબ પીવું છું, વરાળ બનાવી છોડું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। अब इंजन दादा को क्या क्वेश्चन किया है कि आप और क्या काम करते हो? तो इंजन दादा ने उसका आंसर दिया कि मैं पानी खूब पीता हूँ, પાણી ખૂબ પીઉં છું। फिर पानी का क्या बन जाता है? गर्म होते ही उसकी स्टीम बन जाती है, વરાળ मीन्स स्टीम। જાઉં છું નવા નવા ગામ, मैं अलग अलग प्लेस पर ले जाता हूँ। એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? કોલસા ખાઉં છું, ધુમાડો છોડું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। अभी ये क्या खाता है वो बताया है। क्या खाता है? કોલસા। કોલસા મીન્સ કોલ એન્ડ ધુમાડો, ધુમાડો છોડું છું, ધુમાડો મીન્સ સ્મોક। ઓકે, ये आपको क्वेश्चन आंसर में पूछा जाता है कि इंजन દાદા क्या खाते हैं? એન્જિન દાદા શું ખાય છે? તો કોલસા ખાય છે। અને એન્જિન દાદા શું છોડે છે? તો ધુમાડો છોડે છે। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ देखो, એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? લીલી ઝંડી જોઉં ત્યાં ઝટ ચાલવા લાગું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। अभी ये कहाँ पर स्टॉप होता है और कहाँ पर उसको चलना है वो भी बताया गया है कि जब લીલી झंडी, લીલી झंडी ये आप देख सकते हैं कि ग्रीन कलर का ये फ्लैग दिखता है, तो वो जो ट्रेन है वो चलती है, स्टॉप नहीं होगी। स्टॉप कब होगी? जब रेड लाइट दिखेगी तब। तो यहाँ बताया गया है कि લીલી ઝંડી જોઉં ત્યાં ઝટ ચાલવા લાગું છું। झट मीन्स जल्दी चलने लगता हूँ। જાઉં છું નવા નવા ગામ। फिर नेक्स्ट पेज पर, पेज नंबर फोर्टी नाइन पर, એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? સીટી વગાડું છું, ગીર્દી હટાવું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। सीटी मीन्स विसल, गिरदी जो भीड़ होती है वो क्राउड, उसको मैं हटाता हूँ, જાઉં છું નવા નવા ગામ। सीटी बजाते ही जो भीड़ होती है वो हट जाती है। જાઉં છું નવા નવા ગામ, मैं न्यू न्यू प्लेस पर लेके जाता हूँ आपको। फिर नेक्स्ट लास्ट पैराग्राफ, એન્જિન દાદા એન્જિન દાદા શું કરો છો કામ? લાલ બત્તી જોઉં છું, તરત ઊભો રહું છું, જાઉં છું નવા નવા ગામ। अब मैंने बताया ना, जब ग्रीन झंडी ये दिखेगी, ग्रीन कलर का फ्लैग, तो वो जल्दी गाड़ी जाएगी और जब रेड लाइट होगा तो क्या होगा? वो स्टॉप हो जाएगा ट्रेन। तो લાલ બત્તી જોઉં છું, जब रेड लाइट होगी, बत्ती मीन्स लाइट होगी, लाल मीन्स रेड, तब मैं स्टॉप हो जाता हूँ और मैं आपको नए नए प्लेस पर लेके चलता हूँ। तो ये पोयम आपको अपनी नोटबुक में लिखनी है और साथ में वर्ड मीनिंग भी लिखने हैं और इसके जो क्वेश्चन आंसर है एक्सरसाइज, उसका मैं आपको पीडीएफ भेजूंगी, वो आपको देख देख के अच्छी हैंड राइटिंग में कंप्लीट करना है। Okay, thank you, have a nice day.